वेलकम बैक गाइस। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे सिंपल प्रोडक्ट किस तरह क्रिएट करते हैं। तो उसके लिए हम जाएंगे सिंपल यहाँ पर प्रोडक्ट के ऑप्शन में और यहाँ पर ऐड न्यू। ओके, तो ये आ चुका है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले एंटर करेंगे हमारी प्रोडक्ट का नेम। तो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ ब्लैक फैशन जैकेट। ओके, उसके बाद यहाँ पर आप अपना डिस्क्रिप्शन ऐड करेंगे। ये मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ऐड कर ली। अब आप अगर अपने डिस्क्रिप्शन में कोई इमेज ऐड करना चाहते हैं तो आप सिंपल यहाँ से ऐड मीडिया से कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम नीचे आएंगे। अब यहाँ पर हम सिंपल प्रोडक्ट ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पर हम इसको सिंपल रहने देंगे। ओके, प्राइस हमारी मान लो प्राइस है हमारी फिफ्टीन हंड्रेड और अगर आपके प्रोडक्ट पे सेल लगी हुई है तो आप यहाँ पर उसकी सेल प्राइस एंटर कर दें। मैं यहाँ पर उस सेल प्राइस एंटर कर देता हूँ। फिर tax status taxable, tax class ten percent. अगर आपके जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर टेन परसेंट टैक्स लगता है तो आप वहाँ से वो वाली क्लास चूज़ कर लें। ओके, उसके बाद हम इन्वेंट्री में जाते हैं। यहाँ पर एस के यू, ये आपका यूनिक प्रोडक्ट कोड होता है, ठीक है। आपने सिंपल यहाँ पर वो एंटर करना है। ओके, इसको मैं चेक कर देता हूँ। स्टॉक क्वांटिटी, ये मैं कह देता हूँ कि यहाँ पर आपने वो क्वांटिटी एंटर करनी है जो जैकेट है ये आपके स्टॉक में आपके पास कितनी पड़ी हुई है, ठीक है। अलाउ बैक ऑर्डर्स दो। ओके, फिर उसके बाद हम शिपिंग में जाते हैं। वेट आपने इसका ऐड कर देना है, सिंपल जो इनके डायमेंशन है वो ऐड कर दें जो भी आपका प्रोडक्ट है, ठीक है। शिपिंग क्लास नो, क्योंकि हमने जो रेगुलर प्रोडक्ट्स हैं उनकी कोई शिपिंग क्लास क्रिएट नहीं की। ओके, इसके बाद सिंपल मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर कैटेगरी ऐड कर लेता हूँ, ऐड कैटेगरी, और इसका नाम मैं रखता हूँ men parent category, add new category को यहाँ से मैं मेन सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं एक और कैटेगरी ऐड करता हूँ जैकेट्स। ओके, इसकी जो पेरेंट कैटेगरी है वो मैं मेन चूज़ कर लेता हूँ, ऐड न्यू कैटेगरी। मुझे इसको रिफ्रेश करना पड़ रहा है, यहाँ पर आऊँ तो ये देखें यहाँ पर ये मेरी क्रिएट हो चुकी है कैटेगरी। इसको सिंपल यहाँ से मैं अनचेक करूँगा और इन दोनों को मैं चेक कर दूंगा। ओके, अब हम यहाँ पर टैग ऐड कर लेते हैं, मेन, फिर फैशन, फिर जैकेट्स, ठीक है। फिर हम नीचे आते हैं और यहाँ से अगर आप अपना प्रोडक्ट की कोई उसकी वीडियो है आपके पास उसकी, तो आप यहाँ से उसका यूआरएल एंटर कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ से इमेज ऐड कर लेते हैं, set product image. Okay, select files. Okay, हम यहाँ पर आते हैं मीडिया ओपन, और यहाँ से मैं अपना जो प्रोडक्ट है उसकी मैं इमेज ऐड कर लेता हूँ। इसको यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं चूज़ कर लेता हूँ ये वाली ऑप्शन। ओके, फिर ऐड प्रोडक्ट गैलरी, यहाँ पर मैं ये वाली इमेज ऐड कर देता हूँ, ऐड टू गैलरी, और यहाँ से सिंपल मैं इसको अपडेट कर देता हूँ। ओके, तो अगर हम यहाँ से जाके अपनी प्रोडक्ट देखें, व्यू प्रोडक्ट, तो ये देखें यहाँ पर हमारी जो प्रोडक्ट है वो कुछ इस टाइप की आई है। ये देखें ब्लैक फैशन जैकेट, फिर ये जो हमने डिस्काउंट प्राइस ऊपर लगाई थी वो आ गई है।
आ, फिर ये देखें उसने रेशो निकाल के भी इधर एंटर कर दिया कि कितने परसेंट ऑफ है, ठीक है। फिर उसके बाद ये हमारी गैलरी आ गई है। फिर आ, जो हमने स्टॉक सेंटर किए हैं वो उसने इधर ऐड कर दिया। फिर add to cart, add to wish list, ठीक है, ये categories, tags, additional information, review, ये सारी चीज़ें उसने ऐड कर दी हैं। अब यहाँ पर मैंने जो मेरा प्रोडक्ट है उसका मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ऐड नहीं किया, तो वो हम इस जगह पे ऐड करेंगे। देखें प्रोडक्ट शो डिस्क्रिप्शन, इधर भी मैं वही एंटर कर देता हूँ, इसको यहाँ से मैं अपडेट कर देता हूँ। ओके, अपडेट करने के बाद हम वापस से अपनी वेबसाइट पे जाएंगे और हम फिर देख लेंगे। इसको यहाँ से मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ। ओके, तो ये देखें यहाँ पर हमारा ये शॉर्ट डिस्क्रिप्शन भी आ गया प्रोडक्ट का, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने सिंपल प्रोडक्ट किस तरह क्रिएट करते हैं ये देखा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसके अंदर हम देखेंगे कि वेरिएबल प्रोडक्ट किस तरह ऐड करते हैं।